नमस्कार साथियों, तो जैसा कि मैंने आप सभी से मॉर्निंग वाले वीडियो में भी कहा था, कल इवनिंग वाले वीडियो में भी बताया था कि आज मैं अधिकारियों से बात करूंगा, मैं डीडब्ल्यू के अधिकारियों से बात करूंगा, इवन दो निदेशालय में भी बात करने का प्रयास करूंगा और सारी बातचीत जो है वो हो चुकी है। क्या निष्कर्ष निकला है पैसा भेजने को लेकर, इसके अलावा होली से पहले किन का पैसा आएगा, होली के बाद किन का आएगा और तेज़ी के साथ फॉर्म रिजेक्ट किया जा रहा है, वेरीफाई होने की आखिरी तिथि क्या है और सेकंड इंस्टॉलमेंट किन का आएगा। पांच सवालों का जवाब आपको इस वीडियो के अंदर कम्प्लीटली मिलने वाला है। तो वीडियो बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव और हेल्पफुल रहेगी, तो वीडियो को अंत तक वॉच करना। वीडियो को स्टार्ट करूं लेकिन उससे पहले अगर आप चैनल को अभी तक नहीं सब्सक्राइब किए हो तो सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि UP scholarship के फील्ड में आपको सबसे ऑथेंटिक अपडेट चाहिए तो जुड़ना होगा हमारे साथ। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और आपको सारी क्या बातचीत किया है वो तो आपको बताऊंगा, लेकिन उससे पहले आप देख लो कि दो तीन दो हज़ार तेईस की डेट में, कल की डेट में जो स्टेटस है वो तेज़ी के साथ छात्रों का रिजेक्ट होना शुरू हो चुका है। मैंने आप लोगों से कहा था कि देखो भाई, पाँच मार्च के पहले तक आप लोगों का फॉर्म या तो रिजेक्ट हो जाएगा या तो वेरीफाई। तो जिन भी छात्रों की करेक्शन में या फिर किसी प्रकार के फॉर्म में गलती थी उनका रिजेक्ट होना तेज़ी के साथ शुरू हो चुका है। और रीज़न क्या लिखा आ रहा है कि institute not verified by affiliated agency, यानी कि जो भी अफिलिएटेड एजेंसीज़ हैं उनके द्वारा यूनिवर्सिटी आपका इंस्टीट्यूट जो है वो वेरीफाइड ही नहीं है, फर्जी, समझ गए। तो कई सारा ऐसा बदल रहा है। <clears throat> Directly हम मुद्दे पे आते हैं और मेरा पहला सवाल था अधिकारियों से जो मैंने बातचीत किया है कि scholarship जो है वो भेजी जा रही है लेकिन एक क्रम में नहीं भेजी जा रही है, ऐसा क्यों? तो उनका सीधा सा सवाल था जो कि ट्रांजैक्शन विभाग को देखते हैं अधिकारी कि हमारे पास जिस क्रम में डाटा को आ रहा है हम वैसा भेज दे रहे हैं, समझ गए। तो ये हो गई एक बात। दूसरी बात कि जिन भी छात्रों का फॉर्म, मैं फिर कहता हूँ कि जिन भी छात्रों का फॉर्म छब्बीस जनवरी से पहले वेरीफाइड हुआ था उन छात्रों का पैसा होली से पहले आ जाएगा खाते में। और ये सारी जानकारी उन्होंने बताई, मैं अपने से कुछ नहीं बता रहा हूँ। बाकी का दूसरा जो है वो ये है कि छब्बीस जनवरी के बाद जो भी छात्र फॉर्म जिनका वेरीफाइड हुआ है उन सब का पैसा जो है वो होली के बाद या फिर पंद्रह मार्च के बाद भेजा जाएगा। तो आप लोग की सारे डाउट ख़त्म, पैसा कब भेजा जाएगा किन का नहीं। बाकी सेकंड इंस्टॉलमेंट को लेकर मैंने बातें की हैं कि सर जनरल वालों का भी अमाउंट काफ़ी कम आया है, ओबीसी का भी कम आया है और एससी का। तो उन्होंने सीधा सा कहा है कि देखिए बजट के ऊपर है, बजट अगर बचता है तब के केस में ये सेकंड इंस्टॉलमेंट जनरल ओबीसी सबको देंगे, नहीं बचता है तो नहीं देंगे। और अब यहाँ से मैं अपना अनुभव आपके साथ शेयर करता हूँ कि देखो बजट बचे ना बचे, ये लास्ट में अपना हाथ उठा लेंगे कि बजट नहीं है, इसके अभाव में इतने छात्रों को छात्रवृत्ति नहीं दी जा सकी, समझ गए आप लोग। तो कुछ इस प्रकार से है।
कि सेकंड इंस्टॉलमेंट आने के चांसेस ना के बराबर हैं। लेकिन हाँ, एक वर्ग ऐसा भी है एस सी कैटेगरी जिसको केंद्र सरकार पैसा देती है हर साल, चालीस परसेंट जो है वो राज्य सरकार scholarship देती है, बाकी का साठ परसेंट जो है वो केंद्र सरकार देती है। तो इन छात्रों के सेकंड इंस्टॉलमेंट आने को लेकर पूरा चांसेस जो है वो है। समझ गए? तो ये आप लोगों का जो भी सवाल था उस पर मैंने बातचीत
देखिए अभी क्या है कि अगर तेज़ी के साथ जो स्टेटस है वो बदल रहा है तो आप लोग भी अपना स्टेटस चेक करने के लिए क्रोम पर सीधा सा बोर्ड्स एग्जाम जो उसको टाइप करके सर्च कर देना है। और जैसे आप टाइप करके सर्च करते हो, यहाँ पे आप देख सकते हो UP scholarship status 2022 से साफ साफ लिखा हुआ आ रहा है कि नहीं, तो इस पर आपको क्लिक कर देना है। और यहाँ से क्लिक करके आपको स्क्रॉल डाउन करना है और नीचे चले आना है। नीचे आने के बाद आपको कई सारा मतलब लिंक्स देखने को मिल जाएगा, fresh renewal, intermediate post, intermediate, तो आपका जो सा भी कैटेगरी है आप समझ रहे हो, तो उस पर क्लिक करके अपना स्टेटस देख लो।
ये हो गया एक पहलू। दूसरा सवाल जो लगातार मैं पूछा था, मतलब प्रेस के साथ कह सकते हैं कि छात्रों का भी ये सवाल है, <clears throat> कई सारे छात्रों के फॉर्म में वेरीफाइड लिखा रहा है स्टेटस, मगर सत्यापित नहीं किया गया है। तो सत्यापित नहीं किया गया है तो उन्होंने कहा है कि परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, और इसका ये मतलब है कि डाटा जो है वो यूनिवर्सिटी के द्वारा आपका भेजा नहीं गया है या फिर आपके कॉलेज इंस्टीट्यूट के द्वारा नहीं भेजा गया है, जिसके कारण अधिकारियों ने डाटा को सत्यापित नहीं किया है। समझ गए? तो भविष्य में अगर ये यूनिवर्सिटी सही समय पर डाटा नहीं भेजती है तो सत्यापित नहीं किया गया है, एक बड़ा इशू हो सकता है। इसके अलावा दो तीन दो हज़ार तेईस की डेट में छात्रों का फॉर्म अगर रिजेक्ट हुआ है तो कई सारे छात्रों का फॉर्म वेरीफाइड भी हुआ है, और जिन भी छात्रों का फॉर्म वेरीफाइड हो रहा है बहुत ही अच्छी बात है। और वैसे एक चीज़ मैं और क्लियर आपको कर दूं कि पाँच मार्च जो है वो वेरिफिकेशन का आखिरी डेट है, यानी कि इसके पहले तक आप लोगों का फॉर्म जो है पाँच मार्च के शाम तक वेरीफाई हो जाएगा, क्योंकि उसके बाद आप लोगों का सिर्फ स्टेटस अपडेट होगा, फॉर्म वेरिफिकेशन पे कोई कार्य नहीं होगा। तो ये सारी चीज़ें हो गई। बाकी का आप लोगों का कई सारे छात्रों का और भी सवाल था। तो देखिए मार्च में बड़े तेज़ी के साथ कई सारे छात्रों का फॉर्म वेरीफाई किया जा रहा है और होली के पहले होली के बाद भी पैसा भेजा जाएगा। देखिए जिनका अब वेरीफाई हो रहा है उनका पंद्रह मार्च के बाद आएगा, मिड मार्च से, समझ गए? तो आप लोगों को बिल्कुल कंफ्यूज नहीं होना है। और देखिए जो बातें मैंने आपसे शेयर की हैं वो जेन्युइन है, हंड्रेड परसेंट ऑथेंटिक हैं। तो जो लोग अभी तक चैनल को नहीं सब्सक्राइब किए हैं वो सब्सक्राइब कर लें। यूपी scholarship के फील्ड में आप आँख बंद करके जुड़ सकते हैं हमारे साथ और जेन्युइन अपडेट पा सकते हैं। इसके अलावा जो भी बातें हैं वो हंड्रेड एंड वन परसेंट एक तरह से आपको कह दूँ कि सही साबित होने वाली है आने वाले दिनों में, क्योंकि ये उन अधिकारियों के द्वारा जो बात निष्कर्ष मिला है वो बातें मैंने आपसे शेयर की हैं। इसके अलावा कई सारे छात्रों का फॉर्म जो है वो दो तारीख को भी हुआ है वेरीफाइड। देखो मतलब कई सारे छात्रों का तेज़ी के साथ वेरीफाई हो रहा है, जिनका नहीं हो रहा है आज तीन हो गया, कल चार, परसों पाँच, तो भाई पाँच तारीख के शाम तक आप लोगों का फॉर्म वेरीफाई कर दिया जाएगा। तो समझ गए? तो बिल्कुल परेशान नहीं होना है। और जिन भी छात्रों को पैसा आज या कल की डेट में रिसीव हुआ है वो स्क्रीनशॉट इंस्टाग्राम पे सेंड करें और पैसा जो है वो डेली बेसिस पे कुछ ना कुछ किसी न किसी छात्र को भेजा जा रहा है। बड़े पैमाने पे हो सके तो पाँच मार्च को भेजा जाए, ये मैं आपके साथ एक डाटा शेयर कर रहा हूँ, यानी कि परसों की डेट में, समझ गए। तो आप लोगों को यहाँ पे परेशान नहीं होना है बिल्कुल भी। और कई सारे छात्रों का यहाँ पे देखिए फॉर्म जो है वो अगेन एक और रिजेक्ट स्टेटस आप देख लो। और रिजेक्ट क्यों अभी हो रहा है, क्योंकि भाई इंस्टीट्यूट जो है वो एफिलिएटेड एजेंसी से वेरीफाइड नहीं है, ऐसा लिखा आ रहा है, समझ गए। तो बिल्कुल यहाँ पे छात्रों के लिए समस्याएँ हैं, जिन भी छात्रों का फॉर्म रिजेक्ट हो गया है, क्योंकि अब आपका scholarship नहीं मिल सकता जिनका भी फॉर्म रिजेक्ट हो गया है। इनका कहना है कि सर मुझे रिप्लाई कर दो, ये देखो सर मेरा रिजेक्ट हो गया, कॉलेज में भी बात किया तो बोल रहे थे कि डाटा फॉरवर्ड कर दिया है हमने। तो अगर उनसे कहो कि भाई डाटा अगर फॉरवर्ड कर दिया, कॉलेज सही है, तो फिर क्यों रिजेक्ट हुआ है? और रिजेक्ट हुआ है कॉलेज का ही इसमें मतलब है मेंशन आउट कि कॉलेज के ही लग, आ, कह सकते हैं अफिलिएटेड डाटा से एजेंसी से न अफिलिएट हो पाना, जिसके कारण रिजेक्ट कर दिया गया। तो आप लोग इसके लिए कॉलेज को मतलब बात कर लो, बाकी कुछ किया नहीं जा सकता। जिनका भी रिजेक्ट कर दिया गया है भविष्य में उनको scholarship का लाभ इस सत्र में नहीं दिया जाएगा। यहाँ पे देखिए सत्यापित नहीं किया गया है, इसी पे अभी स्टार्टिंग में बात किया और ये <clears throat> maximum छात्रों में सही हो चुका है। बाकी अगर आपका फॉर्म वेरीफाइड है तो परेशान नहीं होना है, वेरीफाइड नहीं है तो फिर समस्या की मतलब मूल जड़ जो है वो है। तो आप इन सब चीज़ों के रिगार्डिंग नज़दीकी डी डब्ल्यू ऑफिस भी जा सकते हो, या फिर आप सी एम हेल्पलाइन नंबर पे शिकायत दर्ज करा सकते हो, ऑनलाइन कंप्लेंट दर्ज करा सकते हो, या फिर आप अपने कॉलेज में भी बात कर सकते हो। तो I hope कि आप लोगों का जो भी डाउट था छात्रवृत्ति से जुड़ी, वो सारे डाउट, सारे कन्फ्यूज़न ख़त्म हो गए। बाकी का कोई डाउट होता है, कोई कन्फ्यूज़न, तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं और इंस्टाग्राम का डायरेक्ट लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जहां से आप फॉलो करके क्वेश्चन मेरे से डायरेक्टली कर सकते हैं। वीडियो अगर एक भी परसेंट काम की लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना। चैनल को अभी तक नहीं सब्सक्राइब किया है तो सब्सक्राइब करो, किस बात की देरी है, फ्री ऑफ कॉस्ट है। मैं आप लोगों के लिए इतना इन्फॉर्मेशन कलेक्ट कर रहा हूँ, इतना मेहनत कर रहा हूँ, तो आप लोगों को भी चाहिए कि बदले में लाइक सब्सक्राइब शेयर कर दें दोस्तों में, जिससे कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक सही इन्फॉर्मेशन पहुँचे। चलिए हम जल्द मिलेंगे किसी नए वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए thanks for watching. जय हिंद, वंदे मातरम।